वीकेंड पर एक ही बिल्डिंग में काम करने वाली कूबरकर्स एक लिफ में फस जाते हैं अब इने बचाने वाला दो तीन दीन तक कोई भी आने ने वाला था काहनी में ट्विस्ट दब आता है जब इनके फसने की पीछे भी एक राज दफन था हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको डाउन ये एक होलिवड की थ्रिलर मुवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ इसमें बहुत अच्छे ट्विस्ट आते हैं और एंडिंग भी बहुत अच्छी है तो आज तक इस वीडियो को जरू देखिएगा अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर देजिए अब बीना किसी दरीके एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारी मेन गारेक्टर जैनिफर को ओफिस में काम करता हो देखते हैं आज बहुत ही लेट हो चुका था उसके साथ ओफिस में कोई भी नहीं था पर फिर भी हो काम कर रही थी थोड़े दिनों पहले उसके फियांसी के साथ उसका जगड़ा हो गया था इस वाजे से उन्होंने ब्रेकट ऑप कर लिया था पर वीकेंड पर जाकर वो उसे सप्राइस करने वाली थी इसके बारे में वो एक इमेल लिखती है पर उसे सेंट नहीं करती है क्योंकि यह एक सप्राइस था नेक्सिन में हम अमारा और एक मैन क्यारेक्टर देखते है जिसका नाम है गाय यह भी यहाँ से निकलने के लिए रेडी हो रहा था यह दोनों अलग-अलग फ्लोर उपर एक ही लिफ्ट में चड़ें गाय जेनिफर से मिलते उसे कंफरेवल फिल कराने के लिए जोग स्वगिरा करना स्टार्ट कर देता है लिफ्ट में ड्रॉइंग बनी थी गाय ने जेनिफर को ड्रॉइंग दिखाए तभी अचानक से लिफ्ट बन हो जाती है लिफ्ट में इलेक्ट्रिसिटी थी पर फिर भी कोई भी बटन काम नहीं करा था इन्होंने अलाम वेगरा दभाने की कोशिश की और कुछ भी वग नहीं करा था लिफ्ट में जेनिफर ने कैमेरे को नोटीस किया कैमेरे में वेव वेगरा करते है पर दूसरी साइड पर कोई भी नहीं था ये फोन करकर किसी के हल मांग सकते थे पर रेंज भी नहीं आ रही थी अब इस लिफ में ये पाच दिनों के लिए ट्रैप्ट है फ्राइडे सैटरेडे संडे और दो दिन की छुट्टी थी गाय ने जनिफर को कहा कि मैंने अभी-अभी इस बिल्ली में जॉब जॉइन किया है उसे इस लिफ के बार में जादा कुछ भी पता नहीं है जनिफर ने कहा कि कभी-कभी ये लिफ्ट आवाज करती थी शायद इसी वज़े से स्टग हो गई है गाय को अचानक से आईडा है कि लिफ के उपर से ये एक्जिट हो सकते है हर लिफ में एक्जिट होने के लिए कुछ ना कुछ तो हता है उसने खुद खोलने की कोशिश की पर उसकी इतनी हाइट नहीं थी फिर वो जुक कर जैनिफर को उपर की सिलिंग चेक करने के लिए गहता है जैनिफर के चेक करने के बाद भी ओपन नहीं हो रहा था इन्होंने बहुत ट्राय कि आपर कुछ भी नहीं हुआ एक गंडा बीद गया और जैनिफर रेलाइस करती है कि अब उसकी फ्लाइट उसने मिस कर दिया है वो गुस्सा होगे और सारी चीज़ों को गालिया देने लग गे उसे ब्यास लगी थी तो गाये ने उसे अपनी बॉटल दिये जैनिफर उसका पानी पेने से मना कर दिया पर गाये ने कहा हमारे पास एक तो एक पानी है दूसरी वाइन की बॉटल अब तुम डिसाइड करो वो मजाग में कहता है वाइन की बॉटल ओपन करने के लिए मेरे पास ओपनर भी है जैनिफर ने भी अपनी पर्स से निकाल कर उसे एक ओपनर दिखाया इस पर ये दोनों बहुत अस्त है, उसने विरबानी पी लिया था, वो गाय को as a gesture एक चॉकलेट डे दिया, उसने का अब हमें सारी चीज़ एकदम तोल माप कर यूज़ करनी चाहिए, हम यहाँ वर शायद पास दिनों के लिए फसे रह सकते हैं, अब इसके बाद और चार गं पीट गए थे, उसे पी करना था, पर गाय के सामने इस तरीके से टॉलेट करना है, उसे अजीब लगता है, गाय ने फिर उसे एक बोटल दी, कहा कि एक नैचरल चीज़ है, इसमें कोई भी शरम करने की ज़रूद नहीं है, उसे मुडने के लिए गएती है, और फिर टॉले एक ऐसा कोई भी नहीं है, जेनिफर ने भी अपने फियांसे के बार में उसे कहा, उसे सप्राइज देने वाली थी, तो फियांसे को भी उसके आने के बार में कुछ भी पता नहीं था, ये दोनों रेलाइस करते हैं कि वो कितने सेम हैं, गाय ने फिर वाइन की बोटल खोल टाइम पास करने के लिए दोनों एक दूसरे के ड्राइंग बनाने लगते हैं, गाय ने जेनिफर की बहुत ही अच्छे से ड्राइंग बनाई थी, पर जेनिफर उसके एक फणी से ड्राइंग बनाती हैं, जेनिफर को इसके लिए बुरा लगा और हो गहती हैं, तुमने मेर प्रपनर के साथ क्रीजी स्टोरी ये बताने लग जाते हैं जैनिफर कहती है कि एक बार में मेरे बॉइफ्रेंट के साथ लाइबररी में इंटिमेट हुई थी मैट पहले तो बहुत ही शर्मा रहा था पर बाद में हो गहता है कि मेरे एक कोवर कर दी हमें एक बार ड्राइव फिलगे ये बुख हो जाते हैं इंटिमेट होने के बाद आयने जैनिफर से कि तुम्हारे प्यार में पढ़ सकता हूं एक पास जैनिफर को वे क्वा पेने विश zg दी हमारे बीज में बहुत हुँ इसके बार में भूल जाएंगे वोँए फीयानसे से बहुत करती थी उसके पास वापस जाना जाती थी जाए को इस बात में बहुत हर्ड कर दिया वह था मुझे लगा था कि हम दोनों में क्या कुछ भी फील नहीं हुआ जनिवर ने गा कि ऐसा कुछ भी नहीं है उसका फियानसे के साथ बहुत से थी तुन में एक अंडरस्टैंडिंग थी जनिवर की यह सब बाते सुनकर एक बंड लिफ्ट में होने की बाउचुत एक दूसरे से बहुत ही दूर है कि सारा गाय महसुस करता है उसके आग में असो आ गए थे जनिवर उसे कहती है हम एक दूसरे को सही तरीके से जानते भी वो एक्चुल में इसी बिल्डी में सिकुरिटी गार्ड है उसने पहले जनिवर को जूट कहा था कि इसी बिल्डी में अकाउंटन्ट है उसने कन्वेस किया कि सब कुछ मैंने प्लान किया था वो जनिवर के साथ एक दूसरे को जानने के लिए चांस चाता था वो जाता था जेनिफर उसे पहजाने इसी वज़े से उसने सब कुछ किया था वो अपने बॉकिट से चावी निकालता है और लिफ स्टार्ट हो जाती है जेनिफर उस पर गुसा हो गई कहती है कि अब मैं पुलिस को कॉल करूंगे तुमने जो भी किया इसके लिए तुम्हें भुगतना प चुछ से गाय को अनकॉंशेस कर देती है उसे चेक करने के लिए पर गाय कॉंशेस था उसे भी मार कर बेहोश कर देता है जेनिफर के होश में आने के बाद गाय उसे कहता है एक बहुत अच्छा प्लान था यहां लिफ में हमारे बीच में कोई भी डिस्ट्रैक्शन नहीं तो हमें एक दूसरे को जान पाए प्रैक्टिकली हमारी पूरी रिलेशन्शिप इस लिफ में हो गई हम एक दूसरे से मिले एक दूसरे को जाना और ब्रेक अप भी हो गया जैनिफर अब भी बहुत गुस्सा थी तो उसने अपने फियांसे के लिए जो गिफ लाय था कि गा उसके पास के पॉटल से उसने चट पर मारकर उसे खोल लिया वो जैनिफर से गहता है कि तुम मुझे सपोर्ट दो मैं उपर जाकर इस लिफ को खोल दूँगा जैनिफर उस पर बिल्यू नहीं करती कहती है कि मैं उपर जाती हूँ मेरा वेट कम है और मैं जल्दी से तुमे उपन कर दूँगी गाय को उस पर शक आने लग गया था पर उसे जो बात सुननी थी यही जैनिफर ने कहीं वो गहती कि हमने एक साथ इतना सारा टाइम स्पेंट किया मैं तुम्हें धोका क्यों दूँगी गाय भी फिर उसे हेल्प करने के लिए मान जाता है और जैनिफर उपर आके उपर आने के बाद जैनिफर ने उसे धोका दे दिया मैट बहुत डिस्टर हो जाता है वो कुछ भी करकर उपर आने की कोशिश करता है उसने अपने कपड़े निकाले उससे एक रस्ती बनाकर उपर वो आ जाता है जैनिफर जड़ा जादा उपर जली गई थी व ये दोनों इससे इंजोर हो गए थे गाय अनकॉंशेस हो गया और जेनिफर होश में आ गई लिफ तैस नहीं थी तो उसने यहाँ पर फाइर अलाम को नोटिस किया गाय के गिफ्ट में से उसने लाइटन निकाल कर थोड़ी सी आग बनाने की कोशिश की गाय को होशाने के बाद हो गयता है ये सब वर्क नहीं करेगा हमें बचाने के लिए कोई भी आने नहीं वाला जेनिफर जल्दी से उसे मार कर उसके हाथ पैर बान देती है वो गहती कि हम यहाँ से जल्द से निकल जाएंगे पर तुमें सब कुछ अभी के अभी कनफेस करना पड़ेगा वो बाद में कोट में जुटी सावित नहीं हो सकती तो मैटकोस ने का तुम सब कुछ अब कनफेस कर दो अगर गाय ने इसा नहीं किया तो जेनिफर उसे बहुत ही बुरी तरीके से हर्ट करने वाली थी गाय फिर सारी चीज़े कनफेस कर देता है जेनिफर फाइनल उसे पुछती है तुमने यह सब किया क्यो गाय कहता है कि मैं हर रोज तुम्हें देखता था तुम बहुत ही ब्यूटीफूल थी उस पर चार्जर लगे पर गाय के पास बहुत सारे पैसे थे तो six months में वो बाहर आ गया पर बाहर आने के बाद उसे कोई भी काम ने मिलता था स्लोली स्लोली उसके financial situation खराब हो गे और उसे security guard का का काम करना पड़ा वो जैनिफर से कहता है कि मैं फिर से मेरी old life को महसूस करना चाहता था इसी वज़े से उसने सब कुछ प्लान किया Nixon में हम देखते हैं कि Matt के साथ काम करने वाला security guard ये अपनी girlfriend को छट दिखाने के लिए यहाँ पर लेकर आता है उसने तो छुटी ली थी वो वापस आने निवाला था पर girlfriend को यहाँ लेकर आया वो रोडिस करता है कि गाय आसपास कही भी नहीं है उसने कैमेरे में जैनिफर और गाय को लिफ में देखा वो जल्दी से उनकी help करने के लिए पहुँच गया फ्रेन आया और लिफ को open करने की कोशिश करता है पर इस सिर्फ थोड़ी सी open हो रही थी वो अपनी कीज लेने के लिए वापस जाता है तभी गाय जैनिफर पर हमला करकर उसे बेहुच कर देता है वो वापस आया और अपनी की उसने mat को दे दी गाय कहता है कि उपर आओ मुझे help की जरूरत है वो आधा ही अंदर आया था तभी गाय ने लिफ को चालू करकर उसे मार डाला वो लिफ में उसकी body रख देता है जैनिफर को ले जाकर अपनी गाड़ी की ट्रंग में डाल दिया नीचे आकर उसने shower लिया कपड़े पहने लॉबी में आकर अपने friend की girlfriend को उसने notice किया वो इसके boyfriend के बारे में उसे पुछती है तो गाय ने कहा कि वो तो चला गया girlfriend ज़रा suspicious होकर यहाँ से जा रही थी तो मैट उस पर भी हमला करकर उसे मार डालता है अब इसके बाद अपनी गाड़ी में जेनिफर को एक सुमसान रस्ती पर वो लेकर गया वो थ्रैश के अन में petrol वेकर डाल कर जेनिफर की body को जला देने वाला था वो जब ड्रंग खोलता है तो जेनिफर जिन्दा थी उस पर हमला कर देती है जल्दी से गाड़ी में बैठ गी और आगे चलीगे उसने पीछे देखा तो गाए अभी जिन्दा था वो बहुत जादा गुसा हो जाती है रिवर्स में जोर से गाड़ी लेकर गाए को उसने मार डाला गाए को इडेश बिन में डालकर पेट्रोल शिड़क कर मार डालती है इसके साथ यह मूवी एंड हो गए अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा झाल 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 झाल